दोस्तों, अगर आप भी विराट कोहली और ऋषभ पंत के फैन हैं, उन्हें ग्रेट खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, मैच भले ही बैंगलोर ने जीता, लेकिन दिल तो ऋषभ पंत ने ही जीत लिया। जी हाँ, बैंगलोर से हारकर प्लेऑफ से बाहर होते ही फूट फूट कर रो पड़े ऋषभ पंत, लेकिन फिर अपने बड़े भाई विराट कोहली के पैर छूकर पंत ने कर दिया कुछ ऐसा। अनुष्का विराट क्या पूरा हिंदुस्तान ऋषभ पंत को दिल से सलाम करने को मजबूर हो गया। तो आखिर क्यों कोहली को जीत की बधाई देते हुए ऋषभ पंत ने सबके सामने ही उनके पैर छूकर ले लिया उनका आशीर्वाद। आखिर ऋषभ पंत की महानता पर कैसे किंग कोहली ने पंत को सीने से लगाकर पेश की गुरु और शिष्य की महान मिसाल। उस खूबसूरत लम्हे का पूरा वीडियो तो हम आपको दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि विराट कोहली क्या बैंगलोर को आईपीएल 2024 का चैंपियन बना पाएँगे? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, चीते की चाल, बाज की नजर और विराट कोहली के अग्रेशन पर कभी भी शक नहीं करना चाहिए। जहाँ एक समय सबको लग रहा था कि बैंगलोर तो सबसे पहले प्लेऑफ से बाहर होने वाली टीम बनेगी, तो वहीं किंग कोहली के शेरों ने ऐसा चमत्कार दिखाया कि एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, लगातार पांच पांच मैच जीतकर उन्होंने न केवल पॉइंट्स टेबल में हाहाकार मचा दिया, बल्कि अपनी प्लेऑफ की उम्मीदों को भी पंख लगा दिए। तो वहीं दूसरी तरफ ऋषभ पंत के बाहर होती दिल्ली ऐसी बिखरी जैसी बिखरी की बेंगलोर के सामने तो दिल्ली जैसी क्रिकेट टीम डेढ़ सौ रन भी नहीं बना पाई। इससे बड़ा और क्या हो सकता है? लेकिन असली महानता किसे कहते हैं, ये तो पंत ने दिखाई है, जहाँ अपनी हार के बावजूद बड़ा दिल दिखाते हुए इस छोटे से खिलाड़ी ने जो कर दिया पूरे हिंदुस्तान का दिल जीत लिया। जी हाँ दोस्तों, दरअसल बेंगलोर के खिलाफ करो या मरो के मुकाबले में ऋषभ पंत को खेलने का मौका ही नहीं मिला। उनकी जगह axarpatel टीम की कमान संभालते नजर आए, लेकिन उनके लिए तो आज कुछ भी खास नहीं रहा। पहले बेंगलोर ने एक सौ सतासी रन ठोक डाले, तो इसके जवाब में उत्तरी दिल्ली की क्रिकेट टीम axarpatel के अर्धशतक के बावजूद एक सौ चौरासी रनों पर घुटने टेक गई और बेंगलोर ने अपनी जीत का परचम लहराकर प्लेऑफ में ऑलमोस्ट क्वालिफाई कर दिया। और वहीं दिल्ली के प्लेऑफ में जाने की उम्मीदों को लगभग चकनाचूर कर दिया, जिसके बाद तो सबसे ज्यादा मायूस कोई था तो वो थे दिल्ली के कप्तान ऋषभ पंत, जो बाहर बैठे-बैठे अपनी टीम की हार देखते रह गए, लेकिन उसमें कंट्रीब्यूट नहीं कर पाए। ऐसे में उनका दिल ही चकनाचूर हो गया, लेकिन बावजूद उसके ऋषभ पंत ने दिखा दिया कि क्यों वो सबके पसंदीदा खिलाड़ी हैं। दरअसल मैच खत्म होने के बाद जब विराट कोहली ऋषभ पंत से मुलाकात करने उनका हौसला बढ़ाने पहुंचे, तब ऋषभ पंत तो कोहली को अपने सामने देखकर इतना भावुक हो गए कि उनसे हाथ मिलाने की जगह सीधा उनके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया और उन्हें जीत की बधाई दे डाली। ये नजारा देखकर तो वहां मौजूद हर कोई, यहां तक कि स्टैंड में बैठी अनुष्का शर्मा तक दंग रह गई। खुद विराट कोहली भी हैरान थे, वो तो डर के मारे पीछे भी उछल चल गए थे। उन्हें भरोसा ही नहीं हो रहा था कि ऋषभ पंत ने ऐसा कुछ कर दिया। फिर उन्होंने तुरंत ऋषभ पंत को उठाकर सीने से लगाया, उनके आंसू पहुंचे, उन्हें कंधा दिया और उनका हौसला बढ़ाते हुए किंग कोहली ने उनसे काफी लंबे समय तक बातचीत भी की।
उनकी पीठ थपथपाते हुए विराट कोहली ने उन्हें शाबाशी दी और कभी हार न मानने की सलाह दी। विराट से बात करने के बाद ऋषभ पंत भी थोड़े रिलैक्स और खुश नज़र आ रहे थे। उनके चेहरे पर मुस्कान वापस आ चुकी थी। उन्होंने भी विराट कोहली को खुले दिल से जीत की बधाई दी और बाकी आईपीएल के लिए ऑल the best भी कहा, लेकिन सच में ऋषभ पंत ने विराट कोहली के पैर छूकर जो किया, इसकी तो उम्मीद भी किसी ने नहीं की थी। आखिर हो भी क्यों ना ऋषभ पंत विराट कोहली की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, उन्हें अपने बड़े भाई की तरह मानते हैं और अपने बड़े भाई का उन्होंने आशीर्वाद लेकर मुश्किल समय में उनका सहारा मांगा। विराट ने भी उन्हें कंधा दिया और जिस तरीके से गुरु शिष्य की अद्भुत परंपरा का नमूना इन दोनों सुपरस्टार खिलाड़ियों ने पेश किया, सच में बैंगलोर की जीत से ज़्यादा तो इस मोमेंट की चर्चा हो रही है और ऋषभ पंत ने तो सबका दिल ही जीत लिया है। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कि दिल्ली और बैंगलोर में से कौन प्लेऑफ में कर पाएगा क्वालिफाई? अपनी कीमती राय नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताएँ। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल और रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के खिलाफ चिन्नास्वामी के मैदान पर ज़बरदस्त मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और बैंगलोर को बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। बैंगलोर की तरफ़ से ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर कप्तान फाफ डुप्लेसिस के साथ विराट कोहली उतरे। दोनों बल्लेबाज बेहद आक्रामक अंदाज में नज़र आ रहे थे। वहीं दिल्ली की तरफ़ से पहले ओवर लेकर आए ईशांत शर्मा खतरनाक गेंदबाजी का नज़ारा दिखा रहे थे। बैंगलोर के बल्लेबाजों को रन बनाना काफ़ी मुश्किल हो रहा था, लेकिन तभी विराट कोहली ने ईशांत शर्मा की अंतिम गेंद पर शानदार छक्का लगाकर अपनी टीम के स्कोर को आगे बढ़ाया और एक ओवर में ही 10 रन बटोर लिए। बैंगलोर को शुरुआत काफ़ी शानदार मिल चुकी थी दिल्ली की तरफ़ से। दूसरा ओवर लेकर आए खलील अहमद। इनका स्वागत दूसरी ही गेंद पर कप्तान डुप्लेसिस ने शानदार चौका लगाकर किया। इसके बाद अंतिम गेंद पर विराट कोहली ने खलील अहमद को खतरनाक छक्का जड़ दिया। अपनी टीम के स्कोर को विराट कोहली ने दो ओवर में ही तेईस रनों तक पहुँचा दिया। दिल्ली की तरफ़ से तीसरा ओवर लेकर आए टीम के सबसे खतरनाक तेज गेंदबाज मुकेश कुमार और आते ही उन्होंने अपने ओवर की दूसरी गेंद पर डुप्लेसिस को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। बैंगलोर को तेईस रनों के स्कोर पर पहला झटका लग गया। डुप्लेसिस अपनी टीम के लिए छह रन बनाकर पवेलियन लौट गए। अब विराट कोहली का साथ देने के लिए मैदान पर नए बल्लेबाज Will Jacks आ चुके थे। इन दोनों बल्लेबाजों के कंधों पर टीम की पूरी ज़िम्मेदारी थी। तीन ओवर में बैंगलोर का स्कोर 25 रनों तक पहुँच चुका था। दिल्ली की तरफ़ से चौथा ओवर लेकर आए एक बार फिर ईशांत शर्मा। पहली गेंद पर विराट कोहली ने इनका स्वागत चौके के साथ किया। विराट कोहली इसके बाद भी रुके नहीं। दूसरी गेंद को उन्होंने छक्के में तब्दील कर दिया, लेकिन ईशांत शर्मा ने इस चौके और छक्के का बदला लेते हुए विराट कोहली को ओवर की पांचवी गेंद पर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। बैंगलोर को छत्तीस रनों के स्कोर पर दूसरा झटका लग गया। विराट कोहली तेरह गेंद पर 27 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। दिल्ली कैपिटल्स की टीम इस मैच में पूरी तरह से हावी नज़र आ रही थी, लेकिन Will Jacks सभी भी मैदान पर टिके हुए थे। उनका साथ देने के लिए अब नए बल्लेबाज रजत पाटीदार आ चुके थे। इन दोनों बल्लेबाजों के कंधों पर टीम की पूरी ज़िम्मेदारी आ चुकी थी। चार ओवर में बैंगलोर का स्कोर सैंतीस रनों पर दो विकेट गिर चुका था। दिल्ली की तरफ़ से पांचवां ओवर लेकर आए एक बार फिर मुकेश कुमार। इस बार इनका स्वागत पहली गेंद पर रजत पाटीदार ने शानदार कवर ड्राइव लगाकर चौके के साथ किया।
इसके बाद भी रजत पाटीदार रुकने का नाम नहीं लिए। चौथी गेंद को भी उन्होंने चौके में तब्दील कर दिया। अपनी टीम के स्कोर को तेज़ी से आगे बढ़ाने लगे। रजत पाटीदार बेहद ही आक्रामक अंदाज में नज़र आ रहे थे। mukeshkumar की पांचवी गेंद को भी उन्होंने बाउंड्री पर भेजकर चार रन बटोरे, इसलिए इसी के साथ बेंगलोर का स्कोर 50 रनों के पार पहुँच गया। पाँच ओवर में बेंगलोर का स्कोर दो विकेट पर इक्यावन रनों तक पहुँच चुका था। ये दोनों बल्लेबाज मैदान पर पूरी तरह से सेट हो चुके थे। दिल्ली के गेंदबाजों की बेरहमी से कुटाई कर रहे थे। विकेट की तलाश में पावर प्ले का अंतिम ओवर लेकर आए खुद कप्तान axarpatel। इनका स्वागत भी रजत पाटीदार ने चौथी गेंद पर शानदार छक्का लगाकर किया। बेंगलोर का स्कोर रॉकेट की रफ्तार की तरह आगे बढ़ रहा था। इन दोनों खिलाड़ियों की बैटिंग देखकर दिल्ली के गेंदबाज पूरी तरह से हैरान हो चुके थे। रजत पाटीदार की बल्लेबाजी देखकर will Jack भी अपने बल्ले का मुँह खोलने की पूरी कोशिश कर रहे थे। पावर प्ले के छह ओवर में बेंगलोर का स्कोर दो विकेट पर इकसठ रनों तक पहुँच चुका था। रजत पाटीदार का बल्ला रुकने का नाम नहीं ले रहा था। हर गेंदबाजों पर टूटकर प्रहार कर रहे थे। अपनी टीम के स्कोर को नौ ओवर में ही निन्यानवे रनों तक पहुँचा दिया। वहीं रजत पाटीदार अपने अर्धशतक की तरफ बढ़ चुके थे। Will Jack और रजत पाटीदार के बीच 50 रनों से अधिक की साझेदारी भी हो चुकी थी। देखते ही देखते रजत पाटीदार ने अपना तूफानी अर्धशतक ठोक दिया, लेकिन टीम के लिए तेरहवां ओवर लेकर आए रसिख सलाम ने अपने ओवर की तीसरी गेंद पर रजत पाटीदार को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। 124 रनों के स्कोर पर बेंगलोर का तीसरा विकेट गिर गया। टीम के लिए बावन रन बनाकर रजत पाटीदार पवेलियन लौट गए, लेकिन Will Jack अभी भी मैदान पर टिके हुए थे। उनका साथ देने के लिए कैमरन ग्रीन आए, लेकिन तब तक Will Jack भी अपना विकेट गंवाकर पवेलियन लौट गए। टीम के लिए इकतालीस रनों का योगदान दे पाए। अब मैदान पर बल्लेबाजी करने आए लॉमरर, लेकिन ये भी केवल रन बनाकर khaleelahmed के शिकार हो गए। वहीं बल्लेबाजी करने आए dineshkarthik तो बिना खाता खोले पवेलियन लौट गए। swapnil singh भी रसिख सलाम के शिकार हो गए और बिना खाता खोले पवेलियन की शोभा बढ़ाने चले गए। अंत में karansharma भी रनआउट होकर मैदान के बाहर चले गए। ओवर की अंतिम गेंद पर mohammadsiraj भी अपना विकेट खो बैठे, जिसके कारण बेंगलोर की टीम ने 20 ओवर में दिल्ली के सामने 9 विकेट खोकर एक सौ सतासी रनों का लक्ष्य दे पाई। इस लक्ष्य का पीछा करते हुए दिल्ली के दो खूंखार ओपनर बल्लेबाज, एक तरफ से जैक फ्रेजर तो दूसरी तरफ से davidwarner, वहीं बेंगलोर की तरफ से पहले ओवर लेकर आए swapnil singh। इनका स्वागत दूसरी ही गेंद पर जैक फ्रेजर ने खतरनाक अंदाज में छक्का लगाकर किया, लेकिन swapnil singh ने अपने ऊपर की चौथी गेंद पर davidwarner को पवेलियन का रास्ता दिखाकर अपनी टीम को पहली सफलता दिला दी। अब मैदान पर नए बल्लेबाज abhishekporel आ चुके थे। पहले ओवर में दिल्ली का स्कोर 9 रनों तक पहुँच गया। बेंगलोर की तरफ से दूसरा ओवर लेकर आए mohammadsiraj बेहद ही खतरनाक गेंदबाजी दिखाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इनका स्वागत जैक फ्रेजर ने खतरनाक अंदाज में छक्का लगाकर किया। इसके बाद भी फ्रेजर रुके नहीं, पांचवी और अंतिम गेंद को भी चौके में तब्दील कर इस ओवर से 15 रन बटोरकर अपनी टीम के स्कोर को दो ओवर में 24 रनों तक पहुंचा दिया।
बेंगलोर की तरफ़ से तीसरा ओवर लेकर आए यश दयाल आते ही उन्होंने अपने ओवर की पहली गेंद पर अभिषेक को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और अपनी टीम को दूसरी सफलता दिला दी। अभिषेक टीम के लिए केवल दो रन बनाकर पवेलियन लौट गए। इसके बाद मैदान पर बल्लेबाजी करने आए शाई होप, लेकिन तब तक ये दयाल के ओवर की दूसरी ही गेंद पर जैक फ्रेजर रन आउट होकर पवेलियन लौट गए। इस ओवर में दिल्ली कैपिटल की कमर टूट गई। केवल 24 रनों के ही स्कोर पर तीन बल्लेबाज पवेलियन लौट गए। जैक फ्रेजर अपनी टीम के लिए 21 रन बनाकर मैदान के बाहर चले गए। अब नए बल्लेबाज मैदान पर आए कुमार कुशाग्र। इन दोनों बल्लेबाजों के कंधों पर टीम की पूरी ज़िम्मेदारी आ चुकी थी। मैच में बैंगलोर पूरी तरह से हावी नज़र आ रही थी। तीन ओवर में दिल्ली का स्कोर केवल 28 रनों तक तीन विकेट पर पहुँच गया।